Hello friends, welcome to sarvoday gurukul. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे कक्षा आठ का Maths चैप्टर नंबर अट्ठारह ई क्षेत्रमिति यानी कि mensuration. वीडियो शुरू करने से पहले सबसे पहले मैं आप सभी लोग को बहुत बहुत बधाई दे देना चाहता हूँ नए वर्ष की। तो आशा करता हूँ जो आपका नया वर्ष हो वो सुख और समृद्धि से भरा हो और आप खूब मन लगाकर पढ़ाई करें। तो आइए बढ़ते हैं पहले प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न दे रखा है यहाँ पे, यहाँ पे एक चित्र दे रखा है। चित्र में दिए गए शंकु का वक्र पृष्ठ ज्ञात करना है, जबकि हमको V O equal to fifteen centimetre और ओ बी इक्वल टू हमको दे रखा है आठ सेंटीमीटर। चित्र तो यहाँ पे बना नहीं है फिलहाल, लेकिन हम चित्र यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं। आइए कैसे बना लेते हैं। एक आपको शंकु बना ले बना लेना है। शंकु आप जानते हैं किस प्रकार से होता है। जो आपकी बर्थडे वाली जो टोपी होती है उसको इस प्रकार से आप देखेंगे तो वो शंकु के आकृति का होता है। एक बीच से आप लाइन खींच देते हैं और ये सेंटर से जाती है और यहाँ से यहाँ तक की दूरी आपकी क्या कहलाती है, ये आपकी रेडियस कहलाती है, यानी कि त्रिज्या कहलाती है। ये आपकी एच ऊंचाई होती है और जो एल तिरछी वाली रेखा होती है उसको बोलते हैं तिर्यक ऊंचाई, इसको एल से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, तो आपको तीन चीज़ें ध्यान देना है। यहाँ पे ऊंचाई एच होती है, तिर्यक ऊंचाई एल होती है, रेडियस हमारा होता है आर। अगर रेडियस को हम पूरा मिलाते हैं तो हमारा क्या बन जाता है, डायमीटर हो जाता है, यानी टू रेडियस मिल करके, ये आप सभी को मालूम होगा। यहाँ पे एक चीज़ करेक्शन कर लीजिएगा, यहाँ पे शंकु की त्रिज्या जो दे रखी है, यानी कि यहाँ पे ओ पॉइंट होगा आपका और ये वी हो जाएगा और आपका ये हो जाएगा बी। ठीक है, ये आपका आठ कितना दिया है, सॉरी पंद्रह सेंटीमीटर, ये ऊंचाई जो आपकी दे रखी है पंद्रह सेंटीमीटर और आपका रेडियस दे रखा है आठ सेंटीमीटर। तो इस प्रकार से आपने, और यहाँ पे जो लिखा हुआ है रेडियस शंकु की त्रिज्या आर बराबर तीन सेंटीमीटर है, इसको आप कर लीजिएगा आठ सेंटीमीटर, क्योंकि ऊपर क्वेश्चन में आठ सेंटीमीटर दे रखा है, यहाँ पे इसने सॉल्व किया तो तीन लिख दिया, तो इसको आप आठ बना लीजिएगा। इस प्रश्न को करने से पहले सबसे पहले आपको ध्यान में रखना है फार्मूले, गिवन चीज़ें हमने लिख ली। उसके बाद जो शंकु की त्रिज्या ऊंचाई हमको चाहिए होता है तब हम वक्र पृष्ठ निकाल पाते हैं। वक्र पृष्ठ निकालने के लिए हमें फार्मूला पता था पाई आर एल। शंकु का जो वक्र पृष्ठ होता है वो होता है पाई आर एल, लेकिन हमें फार्मूले में आर पता है, पाई पता है, लेकिन हमारे पास ये चीज़ पता है, दो चीज़, लेकिन हमको एल नहीं पता है। तो एल निकालने के लिए एक अलग से फार्मूला आप नोट कर लीजिए। जो तिर्यक ऊंचाई होती है यानी तिरछी ऊंचाई होती है, एल स्क्वायर बराबर होता है R square plus H square, ठीक है, या एच आगे लिख सकते हैं, H square plus R square, कोई दिक्कत नहीं है, प्लस की करना है एल स्क्वायर। अगर हम यहाँ से स्क्वायर हटाते हैं तो ये सब हमारा केस में चला जाता है, अंडर रूट में चला जाता है H square plus R square. ये चीज़ कैसे आता है इसको भी बता देते हैं। यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम लगता है जब हम बनाते हैं तो अपना ट्रायंगल, जब हम ये क्या नाम है सॉरी शंकु बनाते हैं तो यहाँ पे एक आप देख रहे होंगे 90 डिग्री का कोण बना रहा होगा। ये आपकी एल दे रखी होती है, आर दे रखा होता है, ये एच दे रखा होता है। अगर हमको कर्ण निकालना होता है तो हमको पता होता है कर्ण का स्क्वायर, यानी कि कर्ण का यहाँ पे है क्या है, वो एल है, एल का स्क्वायर अन्य दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है। ये पाइथागोरस थ्योरम कहती है, यानी कि कर्ण का स्क्वायर अन्य दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर। अन्य दो भुजाएं कौन सी हैं, इनका वर्ग कर दीजिए और एच का आर का वर्ग कर दीजिए, इनका योग कर दीजिए और बीच में बराबर का साइन लगा दीजिए, तो हमारा ये फार्मूला बन जाता है कि L square equal to H square plus R square. अब इस आप यहाँ से आप, आपका यह फार्मूला बन गया, यानी कि एल बराबर आ गया आपका under root H square plus R square. अब हमें यहाँ से वैल्यू दे रखा है, इसको आठ बना लीजिएगा। हमको दे रखा है एच का मान पंद्रह, आर का मान दे रखा है तीन, तो हम यहाँ पे एच का मान रख देंगे और आर का मान पुट कर देंगे। पंद्रह का स्क्वायर कितना होता है दो सौ पच्चीस, कम से कम आपको पच्चीस तक या बीस तक स्क्वायर याद रहने चाहिए। हम पाँच पंद्रह का स्क्वायर कर देंगे तो हो जाएगा दो सौ पच्चीस और आठ का स्क्वायर आपको मालूम होगा आठ अट्ठे चौंसठ होता है। इन दोनों को ऐड कर लीजिए, अंदर कितना हो जाएगा एक दो सौ नवासी। दो सौ नवासी किसका स्क्वायर होता है आपका, सत्रह का आपका स्क्वायर होता है दो सौ नवासी। तो यानी कि जब हम अंडर रूट से दो सौ नवासी निकालेंगे कितना आ जाएगा हमारा सत्रह सेंटीमीटर। एल का मान कितना आ गया हमारा सत्रह सेंटीमीटर आ गया। अब हम हमें पता है जो अतः हमको पता है शंकु का जो वक्र पृष्ठ होता है कितना होता है, पाई आर एल होता है, फार्मूला होता है। अब वैल्यू पुट कर देंगे, पाई का मान रख दीजिएगा यहाँ पे, यहाँ पे आर का मान रख दीजिएगा और यहाँ पे एल का मान। यहाँ पे इसने पाई का मान नहीं रखा है तो कोई बात नहीं, अगर रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं। तो यानी कि सत्रह को आठ, सत्रह गुणे अट्ठारह हो जाएगा, आठ हो जाएगा। और अगर पाई का मान आप रखना चाहते हैं तो कितना हो जाएगा, बाईस बटे सात होता है, आप इसको पुट कर सकते हैं। उसके बाद आठ गुणे सत्रह इसको काटने पीटने की जो वैल्यू आएगी उसको रख सकते हैं। या आपका आंसर यहाँ पर भी सही है, कोई दिक्कत नहीं है। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर सेकंड की तरफ। प्रश्न नंबर सेकंड यहाँ पे दे रखा है, एक शंकु का आयतन दे रखा है सौ घन सेंटीमीटर, यदि आधार की त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर हो तो उसका वक्र पृष्ठ ज्ञात करना है। फिर से वही क्वेश्चन, हमको क्या करना है, शंकु का वक्र पृष्ठ ज्ञात करना है। हमको क्या दे रखा है, शंकु का आयतन दे रखा है जो कि एक सौ घन सेंटीमीटर है। यदि आधार की त्रिज्या हमको दे रखी है यानी कि आर दे रखा है, और हमको क्या दे रखा है, शंकु का आयतन दे रखा है यानी कि वॉल्यूम दे रखा है, वो कितना है, वो one third pi R square के बराबर होता है, पाई आर स्क्वायर इंटू एच होता है। जो आपका बेलन का आयतन होता है बस उसी बेलन के आयतन में हम क्या करते हैं, एक बटे तीन से मल्टीप्लाई करते हैं और pi R square into H ये कैसे बनता है, अगर हम बेलन से बनाना चाहते हैं तो ये हमारा बेलन होता है, ठीक है। एक जो सर्कल का यानी कि जो वृत्त का एरिया होता है क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है, और हमारी जो हाइट एच होती है उसके साथ अगर मल्टीप्लाई कर देते हैं तो pi r square into h क्या हो जाता है, आपका बेलन का आयतन निकल जाता है। अगर उसी बेलन में आयतन में अगर आपको फार्मूला बनाना है शंकु का तो उसी फार्मूले में एक बटे तीन से आप क्या कर दीजिए, मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये बन जाता है फार्मूला आपका किसका, शंकु के आयतन का। अब हमको दे रखा है शंकु का आयतन, यहाँ पे एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर, ये फार्मूला आपको याद करा दिया कैसे याद करना है। ये हमको दे रखा है सौ, यहाँ पे पाई भी लिख लीजिएगा, पाई नहीं लिखा है, सौ पाई घन सेंटीमीटर, तो इसके स्थान पे सौ पाई लिख दिया। उसके बाद हमने आर का मान हमें दे रखा था, फार्मूले में पुट कर दीजिए, पाई आर के स्थान पे पाँच स्क्वायर और एच हमको निकालना है यहाँ से। तो हमने पाई से पाई काट दिया, कितना बचा, तीन को ऊपर भेज देंगे तो सौ गुणे तीन हो जाएगा। यहाँ पे पाँच का स्क्वायर कितना होता है पच्चीस, पच्चीस को नीचे भेज दीजिए तो पच्चीस से काट दिए सौ को, पच्चीस चौका सौ गुणे तीन बचा यहाँ पे चार तीन बारह, यानी एच स्क्वायर टू कितना आ गया बारह सेंटीमीटर। इसको सॉल्व कर ले जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। अब आपको एच का मान पता हो गया, अब हमको क्या ज्ञात करना है, वक्र पृष्ठ ज्ञात करना है। वक्र पृष्ठ ज्ञात करने के लिए हमको क्या पता होना चाहिए, पाई पता चलना चाहिए, पाई, पाई का मान तो पता रहता है, आर पता होना चाहिए, एल पता होना चाहिए। आर हमें पता है पाँच सेंटीमीटर, लेकिन हमें एल नहीं पता है। जब एल नहीं पता होता तो आप एक फार्मूला और लगाते हैं, आपको मालूम होता है तिर्यक ऊंचाई वाला, एल स्क्वायर बराबर क्या होता है, H square plus R square. L यहाँ पे उसका स्क्वायर हटाते हैं तो क्या होता है, इसको दोनों को अंडर रूट में भेज देता है, यानी कि H square plus R square. अब एच का मान लिख दीजिए, आर का मान लिख दीजिए, एच का मान आपने ऊपर निकाला था अभी बारह सेंटीमीटर, एच का मान आपने निकाला था बारह सेंटीमीटर, यहाँ पे इस एच का मान पुट कर दिए इस वैल्यू, इस फार्मूले में, इस फार्मूले में एच का मान पुट करेंगे, आर का मान, आर का मान ऊपर ऑलरेडी दे रखा है यहाँ पे, एच का मान हमने रखा बारह स्क्वायर और पाँच स्क्वायर, बारह का स्क्वायर होता है एक सौ चौवालीस, आपको याद होना चाहिए, बारह का स्क्वायर कर लीजिएगा, बारह गुणे बारह कर दीजिएगा, पाँच का स्क्वायर होता है पच्चीस, चौवालीस से एक सौ चौवालीस और पच्चीस को ऐड कर देंगे कितना हो जाएगा, एक सौ उनहत्तर हो जाएगा। एक सौ उनहत्तर किसका स्क्वायर होता है, तो तेरह का अगर हम स्क्वायर करेंगे तो एक सौ उनहत्तर होगा, यानी कि एक सौ उनहत्तर को रूट से बाहर निकालेंगे कितना आ जाएगा हमारा, तेरह आ जाएगा। अब इस तेरह को ये हमारा क्या निकला, एल निकला। अब हमको पता होता है जो शंकु का वक्र पृष्ठ होता है क्या होता है, पाई आर एल है फार्मूला है। अब हमको आर भी पता चल गया, एल भी पता चल गया, अब आसानी से हम इसको सॉल्व कर लेंगे। तो तेरह पच्चीस पैंसठ और पाई को इस पर मल्टीप्लाई कर दीजिए या पाई का मान पुट कर दीजिए बाईस बट्टे सात। इस प्रकार से आप सॉल्व कर लीजिए, रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। ये आपका वर्ग सेंटीमीटर में आपका आंसर आ जाएगा। प्रश्न नंबर तीन, ये भी आपका शंकु से ही रिलेटेड क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर दे रखा है तीन, किसी शंक्वाकार तंबू के निर्माण के लिए दो सौ चौंसठ वर्ग मीटर क्रिमिच की आवश्यकता पड़ती है। यदि शंकु की तिरछी ऊंचाई आपको दे रखी है बारह सेंटीमीटर तो उसकी ऊंचाई ज्ञात करना है। हमको एल दे रखा है बारह सेंटीमीटर, हमको एच पूछा है क्या होगा, हमको दे रखा है शंकु का जो निर्माण करने में दो सौ चौंसठ वर्ग मीटर के निर्मित की आवश्यकता पड़ती है, यानी कहीं ना कहीं उसका आपको एरिया दे रखा है कि वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल दे रखा है, वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल दे रखा है, कितना दे रखा है, दो सौ चौंसठ वर्ग सेंट वर्ग मीटर। तो आपको एरिया दे रखा है, एल दे रखा है, आपसे पूछा है, हाइट पूछा है, कितनी हाइट होगी उसकी। तो आपको लिख लेना है सबसे पहले क्या चीज़ें गिवन है, शंकु की त्रिज्या ऊंचाई बारह मीटर, शंकु का वक्र पृष्ठ पाई आर जो होता है कितना दे रखा है, दो सौ चौंसठ। अब दो सौ चौंसठ का वैल्यू उसने पुट कर दे, कर देना है यहाँ पे वक्र पृष्ठ के स्थान पे दो सौ चौंसठ। इसका फार्मूला होता है पाई आर एल, पाई का मान होता है बाईस बटे सात, आर हमको पता करना, आर हमको नहीं दे रखा है, और एल का मान यहाँ पे पुट कर देंगे। अब आर इक्वल टू क्या हो जाएगा, जो आर के साथ मल्टीप्लाई में जो चीज़ें ऊपर है उसको किसके साथ भेज देना है, उसको चौंसठ को नीचे भेज देना है। आइए देखते हैं किस प्रकार से भेजना है। जो आर के साथ मल्टीप्लाई में, मल्टीप्लाई में कौन सा है, बाईस है और बारह है, इनको कहाँ भेज देना है, चौंसठ के नीचे, यानी बाईस और बारह को चौंसठ के नीचे भेज देंगे, और जो आर के नीचे है, जो बट्टे में है आर के, उसको चौंसठ के साथ भेज देना है, यानी कि तिर्यक गुणा कर देना है, सात का चौंसठ से गुणा हो जाएगा और ये बाईस वाले जो होंगे बारह हो जाएंगे, वो चौंसठ के नीचे चले आएंगे। ये हमारा आर इक्वल टू हो जाएगा दो सौ चौंसठ गुणे सात बटे बाईस गुणे बारह। इसको जब सॉल्व कर लेंगे, काटेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, काटने पीटने के बाद आएगा सात मीटर, यानी कि आर का मान यहाँ पे निकल गया, आपको आर पता चल गया, एल पता चल गया, आपको क्या करना है, एच पता करना है। तो हमको फार्मूला पता है अगर या और आर और एच और एल में क्या रिलेशन होता है, वो होता है तिर्यक ऊंचाई वाली, यानी तिरछी ऊंचाई इक्वल टू एल स्क्वायर बराबर क्या होता है, under root H square, sorry H square plus R square. अब हमको एच ज्ञात करना है तो हम एच को यहीं पर रहने दें, आर को इधर भेज देंगे, पंचांतर कर देंगे तो क्या हो जाएगा, एल स्क्वायर माइनस का आर स्क्वायर, या हम लिख सकते हैं H square equal to H square equal to क्या हो जाएगा, एल स्क्वायर माइनस का आर स्क्वायर. अब एल का मान पुट कर दिए, आर का मान पुट कर दीजिए, उसके बाद जो वैल्यू आएगी उसको घटा दीजिएगा। तो हम क्या करेंगे, एच बराबर क्या हो जाएगा, एल स्क्वायर माइनस का आर स्क्वायर. अब यहाँ पे स्क्वायर लगा था, स्क्वायर को हटाते तो अंडर रूट में चला गया, अंडर रूट में जैसे चला गया तो एल का मान रख दीजिए, आर का मान रख दीजिए, एल का मान बारह है सात और आर का मान सात है, तो बारह का स्क्वायर करेंगे कितना हो जाएगा एक सौ चौवालीस, और सात का स्क्वायर करेंगे कितना हो जाएगा उनचास, एक सौ चौवालीस में से उनचास घटाएंगे कितना आएगा नाइन्टी फाइव। अब नाइन्टी फाइव किसी का तो वो डायरेक्ट आप निकाल नहीं पाएंगे किसका अंडर रूट होता है, तो यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे करके छोड़ दिए under root ninety five metre, या आपको निकाल लीजिए नौ दशमलव सात पाँच, ठीक है, यहाँ पर करके छोड़ देंगे तब भी आपका आंसर सही होगा। प्रश्न नंबर चार, प्रश्न नंबर चार दे रखा है, एक जोकर की टोपी शंक्वाकार है, यदि उसमें 840 वर्ग सेंटीमीटर कपड़ा लगा है तो उसके गोल सिरे का परिमाप छप्पन सेंटीमीटर हो तो टोपी की तिरछी ऊंचाई ज्ञात करना है हमें।
तो सबसे पहले आपको क्या चीज़ें दे रखी हैं, गोल सिर, गोल सिर का जो परिमाप है वो छप्पन सेंटीमीटर है। जो परिमाप होता है किसके बराबर होता है, गोल वाले का बात कर रहा है, ये आपका हम बना देते हैं फार्मूला, यानी कि ये जो नीचे वाला गोल वाला सिरा है वो उसका परिमाप की बात करते हैं। परिमाप किसके बराबर होगा, जो हमारा सर्कल होता है सर्कल के किनारे किनारे वाले के बराबर होता है, ये हो, इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम बोलते हैं परिधि या सरकमफ्रेंस बोलते हैं। ठीक है, गोल की बात करना है। वृत्त का, वृत्त का परिधि, इसका जो फार्मूला होता है क्या होता है, वृत्त के परिधि का फार्मूला होता है टू पाई आर, या हम कह सकते हैं इसी को परिमाप के नाम से भी कह जान सकते हैं। अब हमको परिमाप देकर रखा है, यानी कि परिमाप two pi R equal to कितना देगा, छप्पन सेंटीमीटर। यहाँ से हमें क्या पता चल जाएगा, पाई आर का मान कितना हो जाएगा, पाई आर ये दो को नीचे भेज देंगे, छप्पन बट्टे दो हो जाएगा, काट देंगे तो अट्ठाईस आएगा। पाई और आर का मान कितना आ गया हमें, अट्ठाईस सेंटीमीटर। अब हमें क्या दे रखा है, शंकु का वक्र पृष्ठ, टोपी में लगा कपड़ा कितना है, 840 वर्ग सेंटीमीटर। वही वक्र पृष्ठ होगा जितना टोपी में लगा कपड़ा होगा, जो किनारे किनारे ये साइड में लगा होगा, इस साइड की बात कर रहा है, यानी कि इस साइड में ये हमारा वक्र पृष्ठ कहलाता है। और जितना कपड़ा लपेटेंगे वही हमारा क्या होगा, वक्र पृष्ठ कहलाएगा, या जितना कपड़ा की आवश्यकता होगी उसी को हमें यहाँ पे दे रखा है। कितना दे रखा है, 840 वर्ग सेंटीमीटर। ये किसके बराबर होता है, वक्र पृष्ठ का जो फार्मूला होता है उसी के बराबर होता है। तो pi R L equal to हो जाएगा 840, और पाई आर का मान हमने भी ऊपर निकाल लिया था, कितना आ गया था 28, यहाँ पे पुट कर दिया। एल का मान हम निकाल लेंगे, यानी कि ये भी 28 नीचे चला जाएगा 440 के, तो इसको जब काटेंगे कितना हो जाएगा आपका 30 सेंटीमीटर। एल का मान हमें यहाँ पता चल गया 30 सेंटीमीटर। यही हमको ज्ञात करना था तिर्यक ऊंचाई, तो यानी कह सकते हैं जो टोपी की तिर्यक ऊंचाई हो जाएगी कितनी हो जाएगी, 30 सेंटीमीटर हो जाएगी। प्रश्न नंबर पाँच, उस बड़े से बड़े शंकु शंकु का आयतन ज्ञात कीजिए जो उस घन से काटा जाए जिसकी प्रत्येक कोर 12 सेंटीमीटर लंबी हो। तो आइए देखते हैं, सबसे पहले आपको गिवन चीज़ें लिख लेनी है। घन से काटे गए बड़े से बड़े शंकु का व्यास तथा शंकु की ऊंचाई घन की कोर के बराबर होगी। क्या होगी, जो बड़ा सा बड़ा जो शंकु का जो व्यास होगा और शंकु की ऊंचाई होगी वो घन की कोर के बराबर होगी। अतः हम कह सकते हैं शंकु की त्रिज्या जो होगी व्यास की आधी होगी, आपको मालूम होता है। यहाँ से 12 सेंटीमीटर आपको व्यास दे रखा है तो उसका आधा कर देंगे, कितनी हो जाएगी आपकी त्रिज्या पता चल जाएगी यार, कितना हो जाएगा 6 सेंटीमीटर। शंकु की ऊंचाई एच बराबर कितनी होगी 12 सेंटीमीटर, क्योंकि दोनों चीज़ सेम है, बड़े से बड़े सी बात की गया था, इसलिए हमें आर पता चल गया 6 सेंटीमीटर और हमें पता चल गया शंकु की ऊंचाई, दोनों एक ही प्रश्न में एक ही लैंग्वेज में दे रखी थी। अब हमको पता चल गया तो अब फार्मूला पता होता है शंकु का आयतन क्या होता है, एक बट्टे तीन pi R square into H, जो हमारा बेलन का फार्मूला होता है उसी में एक बट्टे तीन से मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपका शंकु का फार्मूला बन जाएगा। और बेलन का फार्मूला आपको पता कैसे बनता है, ये जो वृत्त होता है, वृत्त का फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर. इसी में हम जो एच यहाँ पे एच होती है इसकी हाइट से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो क्या बन जाता है, बेलन का आयतन। बस उसी बेलन के आयतन में एक बटे तीन से मल्टीप्लाई कर दिए तो क्या हो गया, शंकु का आयतन बन गया। अब हमको करना है वैल्यू पुट करना है। एक बटे तीन पाई आर का मान अभी निकाला हमने छः और एच का मान निकाला था पर तो उसमें दे रखा था बारह, तो छः का स्क्वायर छत्तीस हो जाएगा या छः गुणे छः लिख सकते हैं और बारह गुणे यहाँ पे बारह लिख देंगे गुणे में। उसके बाद पाई का मान रख दीजिए बाईस बटे सात। अब इसको जब सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, ऊपर वाले को मल्टीप्लाई करेंगे तो इकतीस सौ साठ, एक से एक से तीन से तीन काट लीजिएगा, तीन दूना छः, इन सबको मल्टीप्लाई करने के बाद इकतीस सौ साठ, इकतीस सौ अड़सठ। अब इसको जब डिवाइड किए कितना गया, चार सौ बावन दशमलव पाँच सात घन सेंटीमीटर, क्योंकि हमको पता होता है जो आयतन होता है किसमें होता है, क्योंकि मीटर गुणे मीटर गुणे मीटर तीन बार आप करेंगे तो क्या हो जाएगा, अगर इसको छोटे फॉर्म में लिखेंगे तो मीटर क्यूब हो जाएगा या हम कह सकते हैं घन सेंटीमीटर, दोनों चीज़ सेम है। प्रश्न नंबर सिक्स, यदि एक लंबवृत्तीय शंकु के आधार की त्रिज्या तीन सेंटीमीटर तथा ऊंचाई चार सेंटीमीटर है तो उसका संपूर्ण पृष्ठ ज्ञात कीजिए। एक लंबवृत्तीय शंकु के आधार की त्रिज्या हमको दे रखी है, यानी कि आपको पहले क्या करना है, ड्रॉ कर लेना है। आधार की त्रिज्या की बात कर रहा है, यानी कि ये आपका ये आर बराबर दे रखा है कितना, तीन सेंटीमीटर, ठीक है। तथा ऊंचाई हमको दे रखी है एच बराबर कितनी दे रखी है, तिर्यक ऊंचाई तो नहीं है, हाँ हमको एच बराबर दे रखा है चार सेंटीमीटर। तो उसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना। आप संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल की बात कर रहा है तो आइए जानते हैं क्या होता है। सबसे पहले आपको ये ज्ञात करने के लिए आपको तिर्यक ऊंचाई एल पता होनी चाहिए, क्योंकि वहाँ पे कहीं ना कहीं एल का भी फार्मूला लिखेगा। इसलिए जो चीज़ पहले गिवन दे रखी है आर का मान लिख लीजिए, एच का मान दे लिख लीजिए और शंकु की तिर्यक ऊंचाई निकाल लीजिए। तिर्यक ऊंचाई का फार्मूला क्या होता है, एल इक्वल टू क्या होता है, under root H square plus R square. H का मान लिख दीजिए, आर का मान लिख दीजिए, सॉल्व कर लीजिए, यानी कि एच का मान कितना है चार और आर का मान दे रखा है तीन, चार का स्क्वायर रखेंगे सोलह हो जाएगा, माइनस का सॉरी प्लस का हो जाएगा, और तीन का स्क्वायर नौ हो जाएगा, सोलह नौ कितना हो जाएगा पच्चीस हो जाएगा। तो एल बराबर अंडर रूट में से पच्चीस हटाएंगे, कर निकालेंगे तो कितना हो जाएगा पाँच आपका बाहर आ जाएगा, यानी एल बराबर आपका कितना गया पाँच सेंटीमीटर। और जब आपको एल दे रखा है तो आपको पता होता है शंकु का जो संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्र, संपूर्ण पृष्ठ होता है कितना होता है, उसका फॉर्मूला होता है पाई आर ब्रैकेट में एल प्लस आर, ये होता है संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल का फार्मूला, इसको आप याद कर लेंगे, पाई आर ब्रैकेट में एल प्लस आर. अब आपको पाई का मान लिख देना है, आर का मान लिख देना है, एल का मान लिख देना है और आर का मान पुट कर देना है। उसके बाद सॉल्व करेंगे तो आपकी जो वैल्यू आएगी वही आपका आंसर हो जाएगा। तो हम यहाँ पे पाई का मान नहीं रखते हैं डायरेक्टली क्योंकि कटेगा नहीं, तो उसके लिए हम क्या करते हैं सिर्फ आर और एल का मान रख देते हैं। तो आर का मान कितना हो जाएगा यहाँ पे तीन रख दिया, एल का मान पाँच और आर का मान फिर से तीन, तो पाँच तीन आठ हो गया अंदर, बाहर तीन हो गया, आठ त्रिक चौबीस यानी चौबीस पाई आपका, चौबीस पाई चौबीस पाई सेंटीमीटर था तो सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि जो हमारा क्षेत्रफल होता है किसमें होता है, स्क्वायर में होता है। तो ये आप यूनिट लिखना बिल्कुल ना भूलेंगे। प्रश्न नंबर सात, एक लंबवृत्तीय शंकु का संपूर्ण पृष्ठ 301 वर्ग मीटर तथा उसके आधार की त्रिज्या 6 सेंटीमीटर है, शंकु की ऊंचाई ज्ञात करना है। तो यहाँ पर वही चीज़ दे रखा है, क्या दे रखा है, संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल कितना दे रखा है, यहाँ पे पूरा क्वेश्चन ही नहीं ऊपर दे रखा था, यहाँ पे दे रखा है तीन तीन सौ एक सही पाँच बटे सात वर्ग मीटर। अब इसको पहले सॉल्व कर लीजिए, तो तीन सौ को सात से मल्टीप्लाई कराएंगे, उसके बाद जो चीज़ आएगा उसमें पाँच ऐड कर देंगे, तो कितना हो जाएगा इक्कीस सौ बारह बटे सात वर्ग मीटर। अब आधार की त्रिज्या हमको दे रखी है, यानी कि आर का मान दे रखा है छः मीटर। शंकु का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर ब्रैकेट में एल प्लस आर होता है, ठीक है, संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल का फार्मूला। क्योंकि संपूर्ण शंकु का संपूर्ण पृष्ठ दे रखा था इक्कीस सौ बारह बटे सात, पाई यहाँ पे रहने दीजिए, आर का मान पुट कर दीजिए, एल का मान हमको पता नहीं है, एल निकालना है यहाँ से, तो एल हम यहाँ से निकालेंगे। उसके बाद आपको वैल्यू पुट करने निकाल देना है, यहाँ पे वैल्यू पुट करके पाई का मान रख दिया है बाईस बटे सात, छः यहाँ पे रख दीजिए आर का मान, एल प्लस आर, फिर आर का मान यहाँ पे छः रख दीजिए। उसके बाद इन दोनों को यहीं पे रहने दीजिए, ये जो चीज़ें हैं उसके साथ जो मल्टीप्लाई में है वो कहाँ चली जाएगी, इक्कीस सौ बारह बटे के साथ, और जो नीचे जो मल्टीप्लाई में क्रॉस मल्टीप्लाई चला जाएगा उसके इसके इक्कीस सौ बारह बट्टे के पास में, ये सब नीचे चले जाएंगी, बाईस गुणे छः नीचे चला जाएगा। जब बाईस गुणे छः नीचे चला जाएगा तो इस प्रकार से आपका एक इक्वेशन बन जाएगा एल प्लस सिक्स इक्कीस सौ बारह गुणे सात बटे सात गुणे सात, सात गुणे बाईस गुणे छः, सात से साठ काट दीजिए आप, और जो चीज़ें कटने वाली काट दीजिए, काटने पीटने का आपका वैल्यू आ जाएगा कितना, सोलह आ जाएगा, ठीक है। सोलह आने के बाद आप क्या करेंगे, L plus six equal to सोलह, छः को उधर भेज देंगे कितना हो जाएगा माइनस में, यानी सोलह में से छः घटा देंगे कितना बचेगा दस। तो एल का मान हमें पता चल गया दस सेंटीमीटर। उसके बाद हमको पता होता है एल स्क्वायर बराबर क्या होता है हमारा, H square plus R square, ठीक है। एच यहाँ पे एल स्क्वायर बराबर H square plus R square, हमको पता चल गया है एल का मान, हमको पता चल गया है आर का मान, हमें पता क्या करना है, हमें एच का मान पता करना, हाइट पता करनी है। तो एच को एक साइड भेजिए, ये एच को यहीं पे रहने दीजिए, आर को इधर भेज देंगे क्या हो जाएगा ये माइनस का, या वैल्यू पुट करने के बाद आप भेज दीजिए। हमें एल का मान दस दे रखा है तो दस का स्क्वायर सौ हो जाएगा, आर का मान छः हो जाएगा, छः का स्क्वायर करेंगे छत्तीस हो जाएगा, छत्तीस को उधर भेज देंगे तो आपका कितना हो जाएगा, सौ में से छत्तीस घटा देंगे आपका चौंसठ हो जाएगा, यानी एच स्क्वायर बराबर आपका हो गया चौंसठ। स्क्वायर हटाएंगे कितना हो जाएगा, अंडर रूट में चौंसठ चला जाएगा, अंडर रूट में चला जाएगा तो चौंसठ किसका स्क्वायर होता है, किसका अंडर रूट बाहर निकलता है, यानी कि आठ का स्क्वायर होता है। या हम इस प्रकार से उसको निकालने का तरीका यह होता है कि जो चौंसठ को हम लिख सकते हैं आठ गुणे आठ लिख सकते हैं। जो पेयर होता है उस पेयर को एक बार बाहर निकाल लेते हैं तो ये हमारा क्या होता है, एच बराबर आठ सेंटीमीटर, सेंटीमीटर में वैल्यू दे रखी तो आपका आंसर आठ सेंटीमीटर ऊंचाई आ जाएगी। तो इसी के साथ ये चैप्टर कंप्लीट होता है। आशा करते हैं जो ये शंकु से रिलेटेड अभी प्रश्न इसमें थे, आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए इसको लाइक करिएगा और जो चीज़ आपको नहीं समझ में आया उसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।